नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि जब कोई व्यक्ति माइनर से मेजर में कनवर्ट हो जाता है तो बैंक एकाउंट में उसको जो एप्लिकेशन फॉर्म भरके देना होता है तो वो किस तरीके से भरा जाएगा उसके बारे में मैंने उसका लाइफ डेवो मैंने इस वीडियो में बताया है देखिए आपके पास आदार कार्ट की कॉपी होनी चाहिए जिस पर आपकी डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल सही दंग से लिखी हो डिस्क्रिप्शन वाक्स में आपकर आप देखेंगे तो आपको फॉर्म का लिंक मिल जाएगा आए लाइब वीडि साल से कम थी तो जब आपने एक माइनर अकाउंट ओपन कराया था अब आप मेजर हो गए हो मतलब अब आपकी उम्र अठाव वस्ट से उपर हो गई है तो एस बहरे आपको अकाउंट में ओन होल्ड लगा देते हैं इसका मतलब यह कि आपका अकाउंट तेविंग हैं तो इ करके आपको बैंग या ब्रांच में जाके जमा करवाणा वहां है तो आएए दोस्तों आज मैं आपको बतता हूं कस्टोमर रिक्वेश्ट फॉर्म केसे बढ़ती हैं अपने आपर देखा होगा यहां पर दिखाए देए तो डेट आपको जिस दिनकी लगानी है जिस दिन आप form bank में जाके submit करा हूँ, तो मैं आपकी date लगा देता हूँ, इसके बाद आपका customer का नाम, जो भी आपकी checkbook diary में, वो नाम आपको यहाँ पर add करना है, इसके बाद आपके account से जुड़े वे mobile number होना चाहिए, उसके बाद आपके account number, जो भी आपके checkbook diary में, वो भी आपको य जनम date है, वो आपको यहाँ पर fill up करनी है, तो मैं इसमें fill up कर देता हूँ, इसके बाद, यहाँ पर आपकी जनम date लिखने के बाद, आपको यहाँ पर sign करना है, sign करने के बाद, आपको यहाँ पर अपना आदार card इसके पीछे लगाना है, और आदार card लगाने के बाद, यह आपको बैंक में जाके संबिट करवाना है तो तो फ्रेंड्स मुझे पूरी उमीद है आपको मेरा वीडियो पसंद आयोगा प्लीज मेरा वीडियो आप उपने वाट्स अप ग्रोपे शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करवाके रखें banking related information के लिए थैंक यू फ्रेंट